नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 14 मार्च की शिफ्ट फोर का पेपर, ठीक है। 14 तारीख के भी सभी शिफ्ट कंप्लीट हो जाएंगे और आप लोग पढ़ते रहिए, बस इतना बहुत है। देखो सबसे पहले साइन पी बराबर दे दिया पंद्रह बटे बाईस, हमें टेन पी का मान चाहिए, यानी कि टेन पी में हमें ऊपर क्या मिलेगा, पंद्रह तो मिलना ही मिलना था, सिंपल सी बात है। तो तुम्हें कहीं दिख रहा है ऑप्शन में लगा दो भाई। देखो साइन थीटा बराबर क्या होता है, एल अपॉन मतलब लंब बटे और फिर हाइपोटेनस मतलब कि कर्ण हो गया। और फिर अगर हम टेन थीटा लिखते तो क्या होता है, एल अपॉन बी यानी कि लंब बटे बेस हो गया, यानी कि आधार हो गया। तो यहाँ पर देखो ये तो दोनों जगह बराबर था, यानी कि पंद्रह हमें दिख गया, हम यहाँ से आंसर लगा देते। अगर नहीं लगाना चाहते तो सिंपल सा इस तरीके से करते, पंद्रह हो गया, ये बाईस हो गया और ये हम निकाल लेते। ये कैसे निकालते, बाईस का स्क्वायर माइनस पंद्रह का स्क्वायर हो जाता, यानी कि बाईस और पंद्रह सैंतीस हो गया और गुणे में इन दोनों का डिफरेंस कर लेते यानी कि सात आ जाता, यानी कि सत्तू सत्तू उनचास, सात तीन इक्कीस हो गया, इक्कीस सौ चार पच्चीस रूट टू फाइव नाइन आंसर आ गया। अगला सवाल, ठीक है ना, आगे अब इसमें भी बताना पड़ेगा टेन पी बराबर क्या होता है, पंद्रह बटे रूट टू फाइव नाइन। अब यहाँ से देखो अगर हम नीचे एलसीएम लेते तो इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा, यानी कि यहाँ से लिख सकते हैं साइन थीटा प्लस का कॉस थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है, और फिर प्लस में साइन थीटा माइनस का कॉस थीटा का होल स्क्वायर, अपॉन में क्या बन गया साइन स्क्वायर थीटा, या फिर ऐसे ही लिख लो तो लिख लो पूरा साइन स्क्वायर थीटा माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा। अब एक चीज आपने पढ़ा होगा कि a plus B का अगर whole square plus a minus b का अगर होल स्क्वायर दिया हो तो हमारा डायरेक्ट आंसर आता है क्या, टू ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर वही चीज करेंगे, यानी कि two sine square theta plus का कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, अपॉन में क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा। इसको क्या क्या लिख सकते थे, वन लिख सकते थे, यानी कि आंसर क्या आ गया दो बटे sine square theta minus cos square theta. अगला सवाल, ए सी और ई परिवार की कुल बचत कितनी है। देखो ए और सी और ई, यानी कि बचत निकालनी है, यानी कि डिफरेंस करना पड़ेगा। इनकम इतनी है, खर्च बारह कर दिया, यानी कि तेरह रुपया बचा लिया, अठारह रुपये इन्होंने आठ बचा लिया, इन्होंने कितना बचा लिया एक रुपया बचा लिया, आठ एक नौ हो गया, नौ तीन बारह, आंसर आ गया कितना बाईस। अगला सवाल, यहाँ से देखो एल वन पाँच वर्षों का, एल टू ये, L two minus L one चाहिए। चलो कोई नहीं, सबको जोड़ना और कुछ नहीं करना, यानी कि पहले तो ब्लू वाले को जोड़ लेते हैं, पाँच पाँच दस और पाँच पंद्रह पाँच बीस की जीरो हासिल लगा दो हो गया, तीन दो पाँच पाँच दस दस और सात सत्रह, सत्रह तीन बीस, बीस और चार चौबीस की चार हासिल लगा दो हो गया, तीन दो पाँच तीन आठ एक नौ एक दस और एक ग्यारह। इसको करते हैं पाँच पाँच दस की जीरो हासिल लगा एक तीन पाँच तीन आठ हो गया, आठ दो दस हो गया कि जीरो फिर हो गया तीन दो पाँच और दो सात और एक आठ, आठ एक नौ हो गया, घटा दो जीरो चार दो आंसर। अगला सवाल, चालीस प्रतिशत और बीस परसेंट की दो क्रमागत बट्टों के बाद एक वस्तु इतने बेचा जाता है, वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा? यानी कि दो बट्टे के बाद, यानी कि चालीस परसेंट की छूट देंगे तो साठ परसेंट की चीज बची, बीस परसेंट की छूट दी तो अस्सी परसेंट बची, और वो कितना गया फोर सिक्स थ्री टू हो गया। अब यहाँ से देखो ये दो जीरो चले गए, बिल्कुल चले गए, आठ पन्ना चालीस हो गया, बचा छः हो गया, तो अट्ठू अट्ठू चौसठ से ज़्यादा, आठ सत्ते छप्पन, आठ ने बहत्तर हो गया। अब यहाँ से देखो तीन दूनी छः हो गया और फिर तीन एकम तीन हो गया, तीन नेम सत्ताईस, तीन तरका नौ हो गया, दो पंजे दस हो गया। अब x बराबर करना पड़ेगा पचास का गुणा, यानी कि पाँच तीन पंद्रह हो गया, उन्नीस पन्ना पचानवे हो एक छियानवे, आंसर आ गया। अगला सवाल, पी क्यू आर में क्यू नब्बे डिग्री है, पी क्यू आर में क्यू नब्बे है, ठीक है, लिख दो भाई पी क्यू आर। कह रहा था क्यू एक्स पी आर पर लंबवत है, क्यू एक्स पी आर पर लंबवत है, पी क्यू दे दिया था हमको पंद्रह और पी आर यानी कि प्यार वाली चीजें दे दी पच्चीस। पूछ रहा था पी एक्स एक्स आर का, यानी कि पी एक्स और एक्स आर का अनुपात कितना होगा। तो देखो पंद्रह पच्चीस बीस, ये तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट से आपने निकाल ही लिया होगा, इसमें कोई दोहराए नहीं। अब यहाँ से अगर हम पी एक्स निकालते हैं तो क्या करते हैं, पंद्रह का स्क्वायर बटे पच्चीस। अगर हमें इसको निकालना हो तो क्या करते हैं, बीस का स्क्वायर बटे पच्चीस। ये देखो आपकी प्रॉपर्टी है, और अगर आप फिगर बना के याद कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है। अगर फिगर बना के, अगर मान लो ये x है और ये है और ये है, अगर इसको निकालना हो तो ए स्क्वायर अपॉन एक्स कर देते हैं, इसको निकालना हो तो बी स्क्वायर अपॉन एक्स कर देते हैं। ये चीज़ें याद रखो, बहुत काम में आने वाली चीज़ें, ठीक है। पच्चीस से तो पच्चीस कट गया, पंद्रह पंद्रह हम दो सौ पच्चीस हो जाएगा और बीस बीस हम चार सौ हो गया। काट लो, चाहे पहले ही काट के लिख लेते, पाँच को बीस हो गया, पचम पच्चीस, पाँच ने पैंतालीस, सोलह पंजे अस्सी। अगला सवाल करते हैं। यहाँ पर देखो A plus B plus C बराबर दे दिया कितना हमको नौ, और फिर यहाँ पर दे दिया ए बी प्लस का बी सी प्लस का सी ए बराबर चालीस, ठीक है। यहाँ पर चार कॉमन ले लिया और हमसे पूछा A square plus B square plus का सी स्क्वायर। अब तुम्हारे दिमाग में कैलकुलेशन, इक्यासी माइनस का अस्सी, आंसर आ गया कितना एक, और फिर इसमें गुणा किसका होना था, सबसे छः कॉमन लिया, छः गुणे एक। अब डायरेक्ट फार्मूला खोलने पे थोड़ा टाइम लगता है भाई। हमने क्या किया, इसका स्क्वायर किया, बराबर हमने क्या आता है, यही पूरा ए स्क्वायर प्लस का B square plus C square आता, और फिर प्लस में दो गुणे चालीस आता है, यहाँ पर सी और लिख लो, इसको इधर माइनस कर दिया बस। अगला सवाल, किसी वृत्त की परिधि पर एक जीवा एमन द्वारा अंतरित कोण नब्बे डिग्री है। अब यहाँ से तुरंत दिमाग में आना चाहिए, सर्किल में बन रहा है किस पर, परिधि पर नब्बे कोण बन रहा है, तो सिंपल सी बात है, ये जीवा रही यानी कि वृत्त का व्यास ही जीवा हो गई, और अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, कोई स्पेसिफाई नहीं भाई। वृत्त की त्रिज्या कितनी है, बारह है, तो कह रहा था जीवा की लंबाई, भाई वृत्त की त्रिज्या बारह दे दी तो यही तो जीवा हो गई, तो आंसर चौबीस। अगला सवाल, गुणन के अंतिम तीन अंक क्या होंगे? पहले तो देखो छह एकम छह, आंसर यूनिट डिजिट से काम हो गया, हम क्यों करें। बाकी तीन अंक का निकालना हो तो थाउजेंड का डिवाइड करते हैं, अगर हमें दो अंक का निकालना तो हंड्रेड से डिवाइड करते हैं, ठीक है। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो ए बी सी का रेशियो ये है और इसकी वैल्यू देखो, यहाँ से डायरेक्ट वैल्यू लिखना चलो, बी की वैल्यू क्या थी, तीन थी, यानी कि पाँच तिया पंद्रह एक्स, यहाँ पर सबको एक्स से गुणा कर लिया, ऐसा नहीं है कि कहीं मान नहीं सकते, किसी ने मना नहीं किया। पाँच एक्स यानी कि पाँच दूनी दस एक्स हो गया, बराबर हो गया एक सौ पंद्रह। अब यहाँ से देखो पच्चीस हो गया, पच्चीस में से तेईस तेईस एक्स हो गया माइनस एक सौ पंद्रह, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, एक्स बराबर पाँच हो गया, तो यहाँ से पाँच तिया पंद्रह आंसर। अगला सवाल, यदि दो संख्याओं के बीच का अंतर उनके योग का बीस परसेंट है, देखो दो संख्याओं के बीच का अंतर उनके योग का बीस परसेंट है, बीस परसेंट मतलब एक बटे पाँच हो गया, यानी कि हम लिख सकते हैं पाँच बटे एक बराबर ए प्लस का बी अपॉन ए माइनस का। तो कह रहा था बड़ी संख्या छोटी संख्या का अनुपात, यानी कि छः बटे पाँच से एक गया चार, ए अपॉन बी हो गया, दो तिया छः, दो दूनी चार हो गया, ठीक है। क्या कर रहा हूँ, दो तिया छः, दो दूनी चार, ठीक है। अब यहाँ से देखो ये क्या कैसे कंपोनेंट एंड डिविडेंड हो, अगर लिखा हो ए अपॉन बी और सी अपॉन डी तो लिख सकते हैं ए प्लस का बी अपॉन ए माइनस का बी, सी प्लस का डी अपॉन सी माइनस का डी, यानी कि इससे इस पर भी जा सकते हैं और इससे इस पर भी जा सकते हैं। एक आयत का परिमाप आधा भाग तीस सेंटीमीटर, यदि आयत की लंबाई की चौड़ाई इतनी अधिक है तो आयत का क्षेत्रफल। देखो सबसे पहले परिमाप का आधा भाग दिया गया था, आधा भाग का मतलब एल प्लस बी का तीस दे दिया, क्योंकि दो गुना करते तभी तो परिमाप पूरा निकालते थे। छह सेंटीमीटर लंबाई अधिक, यानी कि इससे छह हटा दो, बचा कितना चौबीस, यानी कि लंबाई चौड़ाई बारह बारह तो रही होगी, लेकिन लंबाई छः अधिक थी तो बारह छः अठारह हो गई। इन दोनों का गुणा करेंगे बारह अट्ठे छियानवे, यूनिट डिजिट से काम हो गया। अगला सवाल, एक व्यक्ति चार परसेंट, छः परसेंट, दस परसेंट वार्षिक दर पर साधारण ब्याज की तीन विभिन्न योजनाओं में कुल पंद्रह हजार पाँच सौ का निवेश किया। एक वर्ष के अंत में उसे सभी तीनों योजनाओं में समान ब्याज मिला। छह परसेंट दर पर निवेशित की गई दर राशि कितनी होगी? तो देखो पहला भाग कुछ रहा होगा उस पर चार परसेंट के हिसाब से बराबर हो गया दूसरे भाग का छह परसेंट के हिसाब से बराबर हो गया तीसरे भाग के दस परसेंट। समझ गए कि बात को कि नहीं समझे? बिल्कुल समझ गए। यानी कि पहले और दूसरे का अगर कंपेयर करते तो दो तिया छः, दो दूनी चार आता, और दूसरे और अगर हम तीसरे का कंपेयर करते तो कितना आता, दो पंजे दस, दो तिया छः आता। दूसरा जो भी पार्ट होगा दोनों जगह बराबर होना चाहिए था, यानी कि दस हो गया, तो यहाँ पर पाँच का गुणा हुआ, इसमें भी पाँच का कर देंगे तीन, इसको दस बनाने के लिए दो का गुणा, इसमें भी दो का तीन दूनी छः हो गया। अब यहाँ से जोड़ लो इनको, पंद्रह दस पच्चीस और छः कितना हो गया, इकतीस हो गया। इकतीस की वैल्यू दी गई थी पंद्रह पाँच सौ। कह रहा था कि छः परसेंट, छः परसेंट वाला कौन था, सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट का मतलब दस हो गया, तो ये पांच बार चला गया, पाँच हजार आंसर। अगला सवाल, जेवन सभी वर्षों में एक ही कुल बिक्री है, ठीक है, एक ही कुल बिक्री है यानी कि इसकी जेवन, ठीक है।
सभी वर्षों में बी की कुल बिक्री है, ठीक है, यानी कि दोनों को जोड़कर हमें फिर से भाई घटाना करना है, भाई कर लेना इतना तो नहीं कर दें क्या, चलो ठीक है कर देते हैं। चार सौ पाँच सौ हो गया, पाँच पाँच दस यानी कि एक हज़ार पचास हो गया, फिर पचास जोड़ा ग्यारह सौ हो गया, ग्यारह चार पंद्रह सौ हो गया, पंद्रह और दो पंद्रह दो सत्रह सौ पचास आ गया, ठीक है। इसको जोड़ लेते हैं, नौ छः पंद्रह, पंद्रह और सात कितना हो गया बाईस, बाईस और एक अट्ठाईस, अट्ठाईस हो गया ना, अट्ठाईस सौ। अब कितना बचा है पचास, पचास सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, यानी कि दो सौ पचास और जोड़ दो, यानी कि पाँच हो गया, पाँच हो गया, आठ दो दस की जीरो हासिल लगा एक, तीन हो गया, सत्रह सौ पचास इसमें से घटा दो, जीरो जीरो, दस से सात गया तीन, दो से एक गया एक हो गया। कहीं गलत कर दिया क्या भाई? हाँ भाई थोड़ा सा गलत हो गया कैलकुलेशन करने के बाद। देखो यहाँ से नौ, नौ छः पंद्रह, पंद्रह सात बाईस, बाईस और एक तेईस होगा, ठीक है, माफ़ कीजिएगा, जीरो हो गया, पाँच हो गया, तीन दो पाँच हो गया, दो हो गया। डिफरेंस करेंगे जीरो जीरो और पंद्रह से सात गया आठ आंसर। अगला सवाल करते हैं। अड़तालीस सेंटीमीटर लंबाई की एक जीवा वृत्त के केंद्र से सात सेंटीमीटर दूरी पर है। वृत्त के केंद्र के से पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित इसी वृत्त की जीवा की लंबाई क्या होगी? सिंपल है बिल्कुल सवाल। देखो मान लो एक ये जीवा होगी, ये सर्किल तुम्हारे दिमाग में चल रहा है बिल्कुल इस तरीके से मान के चलो, बस बात खत्म करो। अड़तालीस सेंटीमीटर लंबी एक जीवा है, यानी कि ये अड़तालीस वाली मान लो, और हमसे ये पूछी गई थी केंद्र से दूरी इसकी सात थी, ये चौबीस हो जाएगी, ये यहाँ से मिलते हैं क्योंकि सर्किल यहीं से होके गया होगा तो सात चौबीस पच्चीस हो गया, इधर से इसको मिलाएंगे तो ये भी पच्चीस हो गया। अब यहाँ से देखो केंद्र से कितनी दूरी, पंद्रह बोल दिया उसने, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, ये बीस हो जाएगा पाइथागोरियन ट्रिपलेट से, पूरा कितना हो जाएगा चालीस आंसर। अब सर्किल बनाने की इतनी ज़रूरत नहीं है, उसमें बहुत टाइम चला जाएगा, फ़ायदा क्या होगा, ठीक है। चलो फिर अगला सवाल करते हैं। अब यहाँ से देखो पावर फोर पे जाना है, यानी कि अट्ठू टू चौंसठ माइनस का दो एक बार किया तो कितना आ गया, बासठ आ गया। फिर बासठ का स्क्वायर माइनस कर देंगे कितना, दो, आंसर आ जाएगा। यानी कि यहाँ से करना आसान है, दो दूनी चार हो गया, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह दूनी चौबीस की चार हासिल लगा दो हो गया, छचरंग छत्तीस और दो अड़तीस, माइनस का दो कर देंगे तो आंसर आ गया अड़तीस बयालीस, ठीक है। अब देखो निकालना आसान इसलिए हो गया, ये बासठ लिखा बासठ लिखा, दो दूनी हमने किया चार, फिर छः दूनी बारह, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस की चार हो गया, हासिल लगा दो, छचरंग छत्तीस, छत्तीस में दो जोड़ दिया, स्क्वायर आ गया। अगला सवाल करते हैं। एवन सभी पांच स्कूलों में महिला शिक्षकों की संख्या है, यानी कि इनकी सबकी जो पहले जोड़ लो, नौ तीन बारह छः अठारह एक उन्नीस उन्नीस सौ चार कितना हो गया तेईस, हासिल लगा दो, दो दो चार दो दो छः हो गया, बटे पाँच कर देंगे और फिर इसका जोड़ लो, क्योंकि पाँच क्या कह रहा था, पुरुष का कह रहा था, यानी कि जोड़े तो जीरो हो गया, आठ चार बारह और तेरह, तेरह और पाँच अठारह हो गया, अठारह और नौ सत्ताईस की सात हो गया, हासिल लगा दो एक तीन दो पाँच दो सात एक आठ हो गया, बटे कर दो सात, जोड़ दो सबको, बटे कर दो पाँच, एवरेज चाहिए ना, जोड़ देंगे भाई, जीरो हो गया, सात तीन दस की जीरो, हासिल लगा एक हो गया, सात आठ सात पंद्रह बटे पाँच पाँच तीन पंद्रह, आंसर तीन सौ। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो कैलकुलेशन भरा सवाल है, बहुत शानदार और वीआईपी। ये आठ नीचे आ जाएगा, यानी कि सात गुणे एक बटे दो हो गया ऊपर, यहाँ पर पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो जाएगा, पाँच से पाँच ये कैंसिल आउट हो जाएगा। कैलकुलेशन आप अच्छे से करना कॉपी पे लिख के, अगर नहीं आ रहा तो।
ठीक है, ऊपर आ गया पाँच बटे दो। यहाँ पर करेंगे चार चौकू सोलह हो गया, चार दूनी आठ हो गया, यानी कि बटे में दो आ गया। फिर करेंगे दो दूनी चार हो गया, सात दूनी चौदह हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से करेंगे देखो बटे में चार करेंगे, फिर चार दूनी आठ हो गया, सात दूनी चौदह हो गया। अब बचा क्या क्या, सात बटे दो प्लस का पाँच बटे चार माइनस का बटा है दो बटे चौदह। अच्छा ये कट भी तो गया था यहाँ पर चौदह से, ठीक है, नहीं तो आंसर ही नहीं आता, चौदह एलसीएम में कहाँ आ रहा है, बिल्कुल नहीं आ रहा। यहाँ पर करेंगे इसको भी दो बना लो, इसको भी दो बना लो, यानी कि सात दूनी चौदह, चौदह पाँच उन्नीस बटे चार हो गया, माइनस का वन, चार एकम चार, उन्नीस से चार गया पंद्रह, पंद्रह बटे चार आंसर। अगला सवाल, एक आदमी समान दूरी की चार यात्राएं करता है। पहली यात्रा में उसकी चाल इतने किलोमीटर प्रति घंटा और बाद की प्रत्येक यात्रा में उसकी चाल पिछली यात्रा की चाल से आधी थी। इन चारों यात्राओं में आदमी की औसत चाल क्या थी? अब यहाँ से देखो, पहले में 720 थी, फिर इसका आधा कर दिया 360 रह गई, फिर इसका आधा कर दिया तो 180 रह गई, फिर इसका आधा कर दिया 90 रह गई। ये तो टोटल चाल हो गई। अब दूरी ऐसी मान लो चारों के लिए कि कट जाए, यानी कि हमने चारों के लिए दूरी मान ली 720, तो हमें फार्मूला पता है टोटल डिस्टेंस बराबर total distance upon total time, ये होता है एवरेज स्पीड का फार्मूला। तो चारों के लिए टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, 720 गुणे चार। अब यहाँ से देखो ये तो स्पीड है, ये डिस्टेंस है, यानी कि एस बराबर क्या होता है डी अपॉन टी। टाइम निकालना हो तो डिस्टेंस में एस से भाग करते हैं, यानी कि इससे भाग किया तो टाइम कितना आया एक, इससे भाग किया तो दो टाइम आया, इससे भाग किया तो चार भाग आया और इससे किया तो आठ आया। तो जोड़ दो सबको, आठ चार बारह और दो चौदह एक पंद्रह, पंद्रह से हमें करना पड़ेगा भाग। तो फिर गुणा भाग करते हैं, जीरो चार दूनी आठ हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस बटे पंद्रह हो गया। काट दो यहाँ से, पंद्रह एकम पंद्रह हो जाएगा, बचा कितना तेरह, एक सौ अड़तीस हो गया, पंद्रह नहीं मैं एक सौ पैंतीस, ठीक है, पंद्रह दूनी तीस आंसर आ गया वन नाइन टू। सौ छात्रों का औसत भार चौंतीस है, प्रथम उनचास छात्रों का औसत भार चौंतीस है। देखो सौ का कितना है थर्टी फोर है, उनचास छात्रों का थर्टी फोर है, अंतिम पचास छात्रों का बत्तीस है। तो औसत भार पचासवें छात्र का कितना होगा? देखो इन दोनों को जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा नौ पाँच चार नौ, यानी कि एक लड़के का अभी कहीं ना कहीं गायब है, यानी कि वो चौंतीस से या तो कम होगा या तो ज्यादा होगा। ये तो बात समझ गया, क्योंकि तभी सौ लोगों का एवरेज चौंतीस हुआ। अब यहाँ से देखते हैं इन लोगों से कोई फर्क पड़ा, ये तो जीरो बना दिए, यहाँ से तो कोई फर्क नहीं पड़ा। यहाँ से देखो कितना फर्क पड़ा, इनका ही एवरेज कम हुआ, किसकी वजह से, जो एक लड़का गायब है, नहीं तो चौंतीस इसका भी हो जाता। तो कितना कम हो गया, दो कम। पचास लोगों में कितना कम हो जाएगा, सौ कम हो गया, यानी कि यानी कि वो लड़का कितना लेके गया, सौ लेके गया, तो एक सौ चौंतीस। अगर यहाँ पर भी ज्यादा आ जाता, अगर मान लो जैसे चौंतीस आ जाता तो फिर कोई बात ही नहीं, अगर मान लो छत्तीस आ गया तो प्लस का दो होता, यानी कि प्लस का दो हो रहा, यानी कि वो कहीं ना कहीं लड़का चौंतीस से कम रहा, तभी तो एवरेज बढ़ गया। अगर कम हो रहा है एवरेज तो इसका मतलब ज्यादा ले गया, अगर एवरेज आपका कम हो रहा है मतलब सॉरी बढ़ रहा है तो वो कम लेके गया। ठीक है, अगला सवाल करते हैं। देखो यहाँ से आसान सवाल है, कभी भी अपोजिट लिखे हो, कॉट किसका टेन का, साइन किसका कोसेक का, कॉस किसका सेक का होता है। कभी भी अपोजिट लिखे हो, दोनों को जोड़ दो।
देखो आप सिखाने के लिए पूरा सिखा दो, लेकिन पेपर में ऐसे थोड़ी ना उनका सम कर दो नब्बे हमेशा, तो करोगे तो ऐसे ना पेपर में नब्बे से तीस गया, नब्बे में तीस, एक सौ बीस, एक सौ छब्बीस हो गया, यानी कि ए बराबर चार तिया बारह हो गया, चार एकम चार, चार पंजे बीस आंसर, ठीक है। अब यहाँ से पूरा लॉजिक बताएं क्या मतलब बनता है, जब इतना सरल तरीके से पेपर हो रहा फिर नाइन्टी माइनस वैसे निकालोगे क्या वहां से। ए बी से तीन गुना अच्छा काम करने वाला कारीगर है, ए बी से तीन गुना, ठीक है, और दोनों मिलकर काम को बत्तीस दिनों में करते हैं, यानी कि चार की इफिशियंसी से बत्तीस, भाई दोनों की इफिशियंसी जोड़ ली, टोटल काम आ गया। बी अकेला करेगा, बी अकेला करेगा, एक एक से भाग कर दो, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, बहुत सरल था ये। त्रिभुज एबीसी में भुजा बीसी पर जेड एक बिंदु है, ठीक है, ए बी बराबर ए सी और ए जेड बी दे दिया ये, यानी कि A B C, B C पर एक बिंदु है जेड, ये दे दिया ए जेड बी कितना दे दिया नाइन्टी, और कह दिया ए बी बराबर ए सी दे दिया, बी सी दे दिया हमको बयालीस, बी सी की बहुत याद आ रही है, बी जेड की वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू पूछी है। तो देखो ये तो बिल्कुल क्या बन गया, पहले तो समद्विबाहु त्रिभुज था, समद्विबाहु त्रिभुज पे जो परपेंडिकुलर पड़ता है इसी को माध्यिका बोलते हैं, यानी कि ये इसको दो भागों में डिवाइड करेगा, यानी कि ये कितना हो गया इक्कीस हो गया। ये पूरा प्रॉपर्टी बेस्ड आपका सवाल था। अगला सवाल करते हैं। छह क्रमागत सम संख्याओं का औसत इतना है, छह संख्याओं में से सबसे छोटी और सबसे बड़ी सम संख्या का योग क्या होगा। अब समझो बात को, सबसे छोटी और सबसे बड़ी क्रमागत लिखी है, यहाँ से समझो, अगर मान लो लिखा होता तुम्हारे पास A B C D E, हम कहते हैं ये सारी सम संख्याएं हैं, नंबर लिखे होते हम A B C D denote कर रहे हैं, तो तुम्हें इनका एवरेज निकालना होता, क्रमागत है तो इनका डिफरेंस बराबर हो रहा, तुम क्या करते A plus E upon two करके एवरेज हमें चिपका देते कि ये लीजिए, हम चकल्लस में कि भैया ऐसे कैसे कर दियो, लेकिन ये आपको पता है अच्छे से। और इसके बराबर दिया गया हमको पैंतीस, तो ए सबसे छोटी थी, ई से सबसे बड़ी थी, यानी कि ए प्लस ई बराबर कितना हो गया सत्तर हो गया। समझ गए एक बात को कि नहीं समझे? चलो फिर अगला सवाल करते हैं। विनय एक वस्तु को 20% के लाभ पर बेचता है, यदि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दोनों को 20 से घटा दिया जाए तो लाभ 40% हो जाता है, वस्तु का प्रारंभिक मूल्य क्या होगा। देखो 20% लाभ पर, 20% मतलब एक बटे पाँच, यानी कि पाँच की चीज वो छः में बेचता है, यानी कि ये कॉस्ट प्राइस है, ये सेलिंग प्राइस है। अब यहाँ पर देखो रुपए की बात कर दी उसने, तो थोड़ा सा हमें लेके चलना पड़ेगा। यहाँ सर एक्स ले लो, इसको एक्स ले लो, उसने क्रय मूल्य में भी 20 कम कर दिया और उसने इसमें भी 20 कम कर दिया, तो वो कह रहा है कि 40% हो जाता है लाभ, यानी कि 40% मतलब 20 दूनी 40, 20 पंजे 100, यानी कि 5 दो सात बटे पाँच हो गया इसका मान। समझ गए हो गए बात को मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर कर दो पैंतीस एक्स माइनस का एक सौ चालीस, पाँच छक्का तीस एक्स और माइनस का पाँच दूनी दस, सौ हो गया। तो यहाँ से इधर आ जाएगा ये फाइव एक्स दे देगा, ये इधर चला जाएगा तो ये चालीस दे देगा, एक्स बराबर आठ आ गया। तो क्या पूछा गया था, वस्तु का क्रय मूल्य यानी कि आठ पंजे चालीस आंसर। अगला सवाल चलिए फिर चौदह मार्च की शिफ्ट 4 आपकी कंप्लीट हो गई, ठीक है। काफ़ी अच्छी शिफ्ट थी, काफ़ी अच्छे सवाल थे और इजी भी थे, आसान भी थे, ऐसा नहीं है पेपर बिल्कुल मॉडरेट टू टफ साइड था। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।